अलो गाईज, वेलकम पैक, मैं न्यू ब्लोग, तो कैसे हो आप लोग, I hope कि बड़ी आई होंगे, फिलाल गाईज, मैं आपको पताया था कि मैं आया हूँ हैदरावाद, और मैंने आपको यहां का नजारा नहीं दिखाया था, तो मैं अभी आपको, अभी जहां पे मैं रह र अभी आए, क्योंकि मुझे वो पसंद नहीं आया, इसलिए मैंने चेंज कर दिया है, तो मैं अभी जहां पे अभी रह रहा हूँ, अभी आपको वहां का छत का नजारा दिखाता हूँ, और यहां से हमको लगता है, बहुत खुबसूरत नजारा दिखता है, हैदरावाद का तो आपको दिखाता हूँ, आप यह देखो, कितना मस्त नजारा लग रहा है देखने में, आपको चारो वगल का नजारा दिखाता हूँ, आप देख सकते हैं, और अभी आपको कुछ आवाज थोड़ा-थोड़ा सुनाए दे रहा होगा, क्योंकि आज मतलब यहां दो तीन पुजा वेठाया जाता है, और लगवग पाल दिन, छे दिन अपने अनुसार सब को ही रखते हैं, और आज एक जगर विसरजन हो रहा है, जो आवाज आपको थोड़ा-थोड़ा आरा होगा, जो आज विसरजन होगा, कुछ नगारे सब का आवाज आरा होगा आपको, और आप यहां से देख सकते हैं, और आपको आगे का दिखाता हूँ, यह तो पीछे का बेग्राउंड है, और आपको आगे का दिखाता हूँ, आप यह देखो, कितना मस्त नजारा लग रहा है, देखने में, आपको पसन ज़रूर आया होगा, तो मैं इसी जगा पे रह रहा बस आज के इस ब्लोग में इतना ही और हमारे कोलेनिक के नीचे भी एक गनेश कुजा बैखा हुआ है और वहां का जब विसर्जन होगा तो मैं आप लोगों को भी दिखाऊंगा अभी विसर्जन नहीं होगा उस दिन एक दो दिन के बाद विसर्जन होगा रिसर्जन जब होगा तो मैं आप लोगों को जरूर वो वीडियो दिखाऊंगा तो गाइस आज के छोटे से ब्लोग में इतना ही मिलेंगे नेक्स्ट ब्लोग में तो बाई बाई टेक केर सी यू बाई लव यू